हेलो, हेलो एबरीबान, वेलकम बैक टो माई चैनल, कैसे हो आप सबी, I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे, मैं भी ठीक हूँ, मैंने कर दिया अपने वीडियो की सुरूबात, एक नए दिन के साथ, और उमीद करूँगी कि आपको मेरा वीडियो पसंद आए, तो अभी टाइ और अभी मैं आ गई, बाल वगएरा कमी किये हैं मैंने, और मैंने सुचा कि थोड़ी सी आप से बात है कर ली जाए, वीडियो सुरू कर लिया जाए, और आप सोचोगे कि ये कौन सा टाइम है वीडियो सुरू करने का, लेकिन न, जब मैं फ्री होती हूँ, और मुझे लग नहीं सो पाती हूँ, मुझे लगता है कि टाइम को बरवाद ना करके अपने घर का कुछ काम करना चाहिए, वैसे इस टाइम कोई भी काम ऐसा नहीं है, कि मैं चाहूँ अगर लेटना तो मैं लेट नहीं सकती, आराम नहीं कर सकती, कर सकती हूँ और काफी देर से मैं आराम कर रही हूं जैसे कि मैं क्या समझती हूं जैसे कि मैं फॉन बगएरा करती हूं बैठ करके लेट करके तो मैं उसी को आराम समझती हूं यह नहीं है कि मैं कुछ अलग से आराम करूं या मुझे इस पेसल से सोना है नहीं दिन में मैं ऐसा बिल्कुल भी नहीं सोचती हूं जैसे पेख्याई में फॉन गूर्वारम करती हूं पड़ी में प्हाइए सब्सक्राइब मुष्ज की जिसे कि में आपको मतलए करे पर उसलिए मेरे पापम में पहों लेकिन चीजें क्या हैं कि आज मनें किसी चीज की सफ़ाई कर दूसरी घर में इतनी सारी चीजें होती है कि आप सफाई करते रहो करते रहो तो पहली वाली चीज की जो अपने शुरू में सफाई करिए उसका टाइम आ जाता है जितने के आप पूरे घर की सफाई करते और देखें कितनी जादा हो रही है मुझे जादा गर्मी लग रही है मुझे क्या गर्मी लग ही रही है ह वो ही रही है और पसीने भी आ गए है आप से पातने करते हुए तो मुझे ना एक दो दिन से साइद कल भी कमेंट आया था तो उसमें पूछ रहे थे कि आपका क्या नाम है आपका क्या नाम है तो मेरा नाम रीना है और जो मेरा चैनल है जिस नाम से वो मेरी बेटी का नाम है अनुष्का चौधरी मेरा नाम रीना है तो साइद वो मेरे साथ नए जोड़े हैं तो जिनको पता नहीं है उनको मैंने बता दिया है जो चैनल है वो मेरी बेटी के नाम से अनुष्का चौधरी के से और जो मेरा नाम है वो रीना है तो होता है जो हमारे साथ नए जोड़ते ह उनको पता नहीं होता है तो उनके लिए मैंने बता दिया है और अभी चलते हैं काम करते हैं कि दोफेर में में क्या-क्या काम करती हूं अनुष्का के आने से पहले और साथ भी क्या-क्या में सपाई करती हूं तो चलिए चलते हैं करते हैं अपना काम बने रहे हैं वीडियो मे कुछ काम होते हैं जो मुझे करने होते हैं तो यहां पर क्या है कि जैसे खाना वगयरा खाते हैं मैं अनुष्का के पापा जी बाद में अनुष्का तो स्कूल सुबह ही चली जाती है तो वह वाले बरतन मैंने साफ कर दिये थे जैसे कि खाना बनता है बाद में कभी-कभी ऐस अगर वह घाना डाइब का कुछ ले जाती कि होते हैं पराठे पूड़ी या सबजी वगएरा तो फिर क्या होता है कि सुभह में ही वह चीजें बन जाती है पस सिर्फ क्या रहता है कि अपने लिए रोचा के पापाजी के लिए उनको रोटी हो प्राठे पूड़ी उनको सेक तो अभी यहां पर क्या है कि मैंने जैसे कि खाना वगएरा बनाया था तो वो बरतन रखे हुए थे मैंने साब किये थे तो मैं उनको यहां पर स्टेंड में लगा रही थी मैंने का यह काम भी करना जरूरी है फिलहाल कि अभी टाइम होगा थोड़ी दिर बाद अनुश्का आ आज मेरा खाना खाने का बिल्कुल मन नहीं है तो कुछ और भी चीजें बनाने होती हैं बच्चे को तो मैंने का चलो फिर वो आएगी देर लगती है ना फिर मैं लग जाओंगी इन कामों में तो फिर उसके टाइम कहा दे पाऊंगी तो इसलिए मैं सोचती हूं कि अनुश कि पापाजी आ गए हैं तो लगा क्या था वो आ ही गए थे तो मैंने सुचा कि अप मैं गेट को बंद करके रखती हूं उससे क्या होता है कोई भी आता है तो पता चल जाता है थोड़ा हम कैसे भी हैं अपने घर में अगर कोई आए गेट को आवाज लगाए एक उन्दी व खाना मांगेंगे जरूर मांगेंगे वो आते हैं तो वो खाना मांगते हैं तो मैं अभी यही बात उनसे कर रही थी मैंने का खाना खाना है अगर खाना खाना है तो मैं आपके लिए फिर खाना बना दूँ खाना क्या बस रोटियां बना नहीं है सबजी वगरा तो सब रख इसने अपना कुछ काम कर लेती हूं तो बस वही बातें चल रही थी यहां पर और बातें करतें अपना काम भी चल रहा था क्यों पिना ऐसा तो हर टाइम नहीं होता है कि मैं बैटके बातें ही करते रहें अगर ऐसे बातें ही करते रहेंगे तो फिर काम कब होगा है न काम के ल इसाफ पानी में निकाल करके और फिर मैं डाल दूंगी सुखाने के लिए। पस यह है कि यह काम ना, जितने भी काम है बेटी के आने से पहले ही खतम हो जाएं तो फिर मैं उसको टाइम दे दूँ, और यह है कि कपड़े निकालते हुए यह मशीन का उपर का ढकन जो ए बार बार मुझे गिर जाता है, है ना, क्योंकि निकल जाता है पताने कैसे, वैसे इसको अलग भी रख सकते हैं लेकिन मैं रखती नहीं हूं निकाल करके मैं ऐसे ही रखती हूं कि ना फिर अलग रखो फिर इसको एक जगह अलग बनाओ तो और फिर अच्छी भी नहीं लगेगी अगर मैं खुली करके ऐसे छोड़ो तो फिर अच्छी भी नहीं लगे इसलिए कि मैं सोज़ती मैंने का नहीं इसको डगकन है तो डगकन के रूप में ही रहने दें उसको अभी यह अनुश्का के पापा-जी की सार्ट है तो इसका मुझे डर था कि यह सार्ट कलर छोड़ेगी उसी बज़ए से मैंने यहां पर इसमें इसको साथ में नहीं डाला था तो फिर दमाग में टेंसन रहेगी कि कहीं कलर न छोड़ दे तो अभी वहां से मैंने कपड़े निकाल लिए और यहां पर आ गई हूं मैं यह अनुश्का कि पापाजी की एक चादर है होती है चादर जैसे की ओड़ते हैं जैसे की कहीं आते हैं जाते हैं तो यह चादर होती ह यह चादर बूर में फिलाल एक ही चादर है कि में ही लेके आई थी इन दोनों चादरों को तो अभी मैंने सूचा कि चलो अभी यह आए ए फटशव से क्या करते हैं सरब डाल करके और हाथ से इसको मीडर करके तो इसको बूर। ही है कि पूर। बोड़ को साथ से एक ना सब्सक्राइब cry कॉछ sicher चौन होता है और बूर। से इसको धो करके और निल लगा करके सुखा दोंगी तो यह बहुत जल्दी से सूख भी जाएगी और कोता है कि धर की अपने अपने एरी की बात होती है हमारे गाउं की तरफ तो कोई विचादर वगरा नहीं ओड़ता है ओड़ते हैं जैसे कि बड़े बुड़े होते हैं उन हुआ है झाल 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 तो इसको निकालती हूं और इसको अच्छे से लगा करके और फिर जब ही इसकी तह करूंगी से इसमें से निकाल गए क्यों कि तह करूं तो बिल्कुल नहीं होगी ना ही प्रेस होगी ऐसे तो अभी मैंने इसको निकाल दिया है और अच्छे से मैं इसे कर रही थी सीधा सा मैं और पकस थे तो मुझे रितिक रितिका कि सारे कपड़े प्रेज कें bird tomen which do live in the लिए कपड़े सारे अलग कर दिये हैं जो कपड़े प्रेज करने के नहीं ते जैसे की होते हैं छोटे बड़े उनको मैंने तह करके रख दिया है तो अभी मैंने को तह करके रखूंगे फिर ले करके जाओंगी अंदर ये वाला सूट है मेरा मैं सोच रही थी इसकी तह करूं नहीं करूं बस वो ही सब दिमाग में चल रहा था मैंने सोचा कि चलो थोड़े से कपड़ें करती हूं जो बाहर बिना तहके और जो कपड़ें उनकी तह कर देती क्योंकि लाइट चली गई तो फिर ये गंदे लगेंगे ऐसे दिख रहे हुए बस यहीं चल रहा था और मैं इ इसे खोलती तब जादा अच्छे से दिखाई देता है अपने बंद कर देता है तो दोनों ही इसाब से मुझे ठीक ही लगा जब मैं उनको पर्दों को खोलती थी तो फिर मुझे जादा ही रोसनी से दिखाई देती थी सब की सपेच सा तो मैंने कहा चलो इसे बंदी रहने प्षभी काम करते हैं तो बहूर की सारी पता रहती है बाहर पतल बहुत निसब्दैे पता रहती हैं परड़े इसलिए लगाने पड़ते हैं कि सामने रोड है तो उस पेसे बीचलते हैं ये से आते जाते हैं को सब दिखाई देते हैं इसी लिए हैं पर मैंने परदे लगाये हुए है अगर जबुरत हो तो हम अल्का सा हटा ले देखने हम सामने वाले को ना जीख पाएं ऐसे की बैठ भी जाते हैं घर में लेट भी जाते हैं ना तो सामने ने ब्रामडे में चार पाई पड़ी हुए तो इस पर लेटना बैठना भी होता रहता है तो इसी वज़े से ना चीजों को थोड़ा देहंग से रहते हैं कि अचैने कि आज कि आज कि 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 तो फाइनली सारे कपड़ों को तह करने के बाद और फिर मैं आ गई हूँ अंदर अंदर आकर के मैंने कपड़े सारे रख दिये हैं और यह चोटे जैसे की चार्जिंग वेरा पर लगा देते हैं चोटी बड़ी चीजें तो उनी को मैं हाँ पर ले जा रही थी क्योंकि यह कपड़े वह चांट रहे थी कि पहले मैं जरूरत के कपड़ों पर प्रेस करूंगी बाद में करूंगी वाकिके जो जरूरत के सारे ही कपड़े हैं लेकिन कुछ चिजों की पहले जरूरत होती है में अनुष्का के पापजी से सुभा बोला था तो लेकर आये थे एक मैंने यह वो मंगाई थी धागे वागा थे काले कलर के तो मैंने कहा चलो इनको भी ठाकर करके रख देते हैं जहां पर मुझे रखनाः सुभए से रखे हुए अच्छे नहीं लग रहे हैं तो इन चीजो जो पहन लेती हूं मैं कभी कि वो रखी वी थी और मेरा क्या है मुझे इतनी ज़्यादा इससे अलरजी गर्मी लगती है कि मैं इसको बहुत जल्दी से उतार के भी रख देती हूं पर मेरा क्या है कि मैं रख के भूल भी जाती हूं मुझे याद आया कि मैंने ही पर रख रख तो फिर बाद मेरे हाट नहीं आएघी और मैं इस को ढूणने में लगी रहाएगी इसलिए मैंने इसको पहना और अभी मैं आ गही हूं प्रेज करने के लिए सब से पहले मैंने वह चादर जो सुआई थी ना उसी को ले Image करते है झाए इस promotion पहले करते है और अनुशका च्छाता नहीं ले करके गई है। और अभीना अब देखती है। टाइम की भीज़िकना हुआ है। । तो अभीना बाराइस बॉहत दे जा रही है। मैंने देखा तो चलो कोई नहीं देखती है। अभी थोड़ा सा टाइम हैw में अब देरा का अनुष्का की आने का में इनतिजार। और मैंने सचा कि नहीं क्योंकि उसने कूलर को बंद करती तो बिल्कुल भी हापर बैठाई नहीं जाता इसलिए मैंने सुचा कि चलो बोड ले करके आते हैं और बोड ला करके फिर प्रेस करेंगे क्योंकि ना बोड से क्या है कि जिदर मैं रख लूँगी उधर ही में बैठ कर लूँगी आरामसे इधर तो यह है कि उधर इसका बोड है लाइट का तो उधर ही मुझे प्रेस लगानी पड़ेगी तो यहां पर तो ऐसा हो नहीं सकता इसलिए मैंने सुचा कि इसको लगा दू भी में चम कर लिया तुझा कर देज ना तो इसमें पता नहीं प्रेसे को युदृ होगी का क्या था कि मैं चटकनी और यह नही कि थी मुझे बाद में पता चला है हम कई वारी ऐसी कर देते हैं कि हम जो चीज हमारे सामने रखी हुई है उसको भी ढूरते रहते हैं पता नहीं चलता है और वो हमारे पास ही रखे रहे दी तो वही मेरे साथ हो रहा था कि मैंने ओन नहीं किया और मैं इसको यही दे के जा रही थी कि मैं लाइट इसमें क्यों नहीं आ रही है पर चलो कोई नहीं और इस पे न थोड़ा दबा करके प्रेश करनी पड़ेगे और मैं भार की साइट बारबार यह देखती थी कि जहां पर मैं बैटी हुई न हुआ प्रेश करनी कि इधर मैं गेट की तरफ देखती थी उधर मैं घड़ी की तरफ देखती थी पहले मैं इधर देखती थी फिर मैं उधर वस्त यह चल रहा था वही मेरे साथ क्योंकि मुझे न बहुत ज्यादा बेशब्री से इंतिजार था अनुष्का का तो हमारी गुडिया अनुष्का के लिए और फिर उसको खाना बनाओंगी और फिर उसको खाना बनाओंगी और इधर मैं रख गई थी दूद गरम होने के लिए क्योंकि न गर्मी बहुत जादा हो रही है इस टाइम में गर्मी में दूद खराब हो जाता है अगर दो बार मैं इसे गरम ना करूं तो मेरा दूद खराब हो जाता है जो कि मेरे साथ अभी तो तीन दिन पहले हो चुका इसलिए मैंने इसको गरम कर दिया है तो अभी भारी आती है अनुश्का को खाना देने की और इसके पापजी आये थे बीच में ही वो किसी काम से वापस चले गए हैं मैं तो सोच रहीए थी कि उनके लिए साइथ खाना पनेगा क्यकि वो और अजिए अपने लिए चाय बनाओंगी और अभी मैं सोच रहीं कि पस्वों के लिए पानी पिलाया हूँ तो फिर लाइट अभी आ रही है फिर लाइट चली जाएगी और निलादू एक बार ओद अना गर्मी में तो दो बार निलादू तो सही रहता है तो अभी मैं जाओंगी नीचे पहले ही हाग का काम खतम करने क पर फिर में नीचे जाऊंगी, अभी मेरे कपड़े जो मैंने लिये थे, वो मेरे प्रेस हो गए हैं, और मैं जए अभी और में कपड़े लेने हैं, मतलब की प्रेस करने के लिए, तो अभी मैंने वो नहीं लिये हैं, तो कि न, पहले अपनी गुड़ी आरामी का काम, थोड़ा सा भी अच्छा लगता है, तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर करके जाएं, अगर न्यू है तो सब्सक्राइब की कर लें, और मुझे कमेंट करना ना भूले, मिलेंगे आप से एक अच्छे से वीडियो के साथ, तब तक के लिए खुस रहे हैं, अपना ख्याल